अगर 6 मार्च को आप लोग भी चित्रकला का पेपर देने वाले हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को चित्रकला के viral model paper का सॉल्यूशन बताने वाला हूं। और ये मॉडल पेपर ऐसा वैसा मॉडल पेपर नहीं है, ये खुद यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया मॉडल पेपर है। इसलिए इस मॉडल पेपर से कई सारे क्वेश्चन जो हैं वह डायरेक्ट आपको आपके पेपर में देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो समय तीन घंटे पंद्रह मिनट का होगा, पूर्णांक आपका सत्तर नंबर का रहने वाला है। इसमें क्या है, पहला जो निर्देश है वह दिया है कि अपना अनुक्रमांक दिए गए ड्राइंग शीट के कवर पेज पर स्पष्ट अंकों एवं शब्दों में लिखिए तथा केंद्र व्यवस्थापक की हस्ताक्षर युक्त मोहर प्रत्येक प्रपत्र पर लगवाकर कक्ष निरीक्षक से सभी पृष्ठों पर स्पष्ट हस्ताक्षर भी करवाएं। प्रश्न पत्र क, ख और ग तीन खंडों में विभक्त है, तीनों खंडों को हल करना अनिवार्य है। खंड क में क्या है कि इस खंड में आलेखन कला अथवा प्राविधिक कला के 20 बहुविकल्पीय प्रश्न हैं, जिनमें से किसी एक के 20 बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर देने हैं। मतलब या तो आप आलेखन कला का क्वेश्चन कर सकते हैं या आप प्राविधिक कला का क्वेश्चन कर सकते हैं, किसी एक का ही आपको उत्तर देना है और दोनों में 20 बहुविकल्पीय प्रश्न हैं। तो सबसे पहला है आलेखन कला। तो आलेखन कला में जो होगा वह रंगों के बारे में क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है, कि कौन सा रंग शीतल होता है, कौन सा रंग गर्म होता है, मुख्य रंग कितने होते हैं, मतलब रंगों से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आलेखन कला में। जैसे पहला प्रश्न है कि मुख्य रंग कितने हैं, तो मुख्य जो रंग होते हैं वह तीन होते हैं। कितने होते हैं? तीन होते हैं। इनमें शीतल यानी कि ठंडा रंग कौन सा है, तो जो हरा रंग होता है उसको हम ठंडा रंग कहते हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपको पेपर में देखने को मिल सकते हैं। तीसरा क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा रंग जो है वह गर्म होता है, तो जो लाल रंग होता है वो गर्म होता है। ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं, तो ओस्टवाल्ड चक्र में आठ रंग होते हैं। निम्नलिखित में द्वितीयक रंग कौन सा है, तो जो द्वितीयक रंग होता है वह नारंगी होता है, ठीक है, कौन सा होता है? नारंगी होता है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि तटस्थ रंग कौन से होते हैं, तो जो तटस्थ रंग होते हैं वह सफ़ेद और काला होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन कौन से होते हैं, तो लाल, पीला और नीला, और इनको ही मुख्य रंग कहा जाता है, तो लाल, नीला और पीला। क्वेश्चन नंबर आठवां है कि कौन से रंगों का जो माध्यम होता है वह पारदर्शी होता है। जैसे पहला है जल रंग, तैल रंग, एक्रेलिक रंग या पेस्टल रंग। तो इसका जो करेक्ट उत्तर होगा वो हो जाएगा तैल रंग, ठीक है, तैल रंग का जो माध्यम होता है वो पारदर्शी होता है। सफ़ेद का विरोधी रंग सबको पता है काला होता है। लाल रंग में नीला रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनेगा, तो बैगनी बनता है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। पीले रंग में लाल रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनता है, तो नारंगी बनता है, ऑप्शन नंबर क पहला करेक्ट हो जाएगा। द्वितीयक रंग कितने होते हैं, तो द्वितीयक रंगों की जो संख्या है वह तीन होती है। कितनी होती है? तीन होती है। पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा है, तो पीले का जो विरोधी है वह नीला होता है। तो सब क्वेश्चन आपको याद होने चाहिए। इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं, तो सभी को पता है इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं। कला शब्द किस भाषा का है, तो कला शब्द संस्कृत भाषा का है।
अब दो तीन क्वेश्चन जो होते हैं वो पेंसिल से पूछी जा सकती है, जैसे किस पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है, किससे बनाई गई रेखा अधिक हल्की होती है, तो ये सब चीज़ें भी आपको पता होना चाहिए। जैसे सोलह नंबर क्वेश्चन है कि कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है, तो टू बी पेंसिल से जो बनाई गई रेखा होती है वह अधिक काली होती है, ठीक है। ऐसे ही सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा हल्की होती है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा टू एच। कौन सा हो जाएगा? टू एच। ये दोनों आपको क्वेश्चन पता होने चाहिए। टू बी से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है और टू एस से बनाई गई रेखा जो होती है वह अधिक हल्की होती है। फूल और कली के बाहरी रेखाओं को बनाने के लिए किस नंबर के ब्रश का उपयोग करना चाहिए, तो दो नंबर के ब्रश का उपयोग करना चाहिए। बनावट की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं, तो बनावट की दृष्टि से जो आलेखन है वह चार प्रकार के होते हैं। और लास्ट नंबर क्वेश्चन है कि छत के केंद्र को अलंकृत करने के लिए कौन सा आलेखन जो होगा वो उपयुक्त होगा, तो केंद्रीय आलेखन यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। तो ये जो बीस क्वेश्चन है ये कहाँ से पूछा जाएगा, तो ये पूछा जाएगा आलेखन कला से। इस कला में केवल रंगों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। अब दूसरा जो है सेक्शन उसका नाम है प्राविधिक कला। तो आपको अगर आलेखन कला नहीं करना है तो आप प्राविधिक कला कर सकते हैं। इसमें क्या होगा, मैथ के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो जिनको कला के बारे में उतना ज़्यादा नहीं पता है तो वो मैथ के भी क्वेश्चन कर सकते हैं और बेसिक क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा कठिन नहीं पूछा जाएगा। जैसे दिया समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है, किसको नहीं पता होगा, साठ अंश का होता है। संपूर्ण कोण कितने अंश का होता है, तो तीन सौ साठ अंश का होता है। समकोण कितने अंश का होता है, तो नब्बे डिग्री का होता है। अगर थोड़ा बहुत मैथ के बारे में जानते हैं तो सारे क्वेश्चन सही कर लेंगे। वर्ग का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है, तो हमें पता है नब्बे डिग्री का होता है। एक वर्ग के आंतरिक कोणों का योग कितना होता है, तो तीन सौ साठ होता है। अब देखिए इसमें भी एक पेंसिल से क्वेश्चन दिया है कि कौन से पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होगी, तो मैंने बताया था टू बी। टू बी पेंसिल से जो बनाई गई रेखा होती है वो अधिक काली होती है। वर्ग की चारों भुजाओं की नाप क्या होती है, तो हमें पता है चारों भुजाएं उसकी बराबर होती हैं। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। मापनी में सबसे बड़े मुख्य भाग लिखा जाता है, तो इसका ऑप्शन होगा ए, कौन सा, जीरो हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ है कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, तो ऑप्शन ए सौ सेंटीमीटर होते हैं। वृत्त का आकार कैसा होता है, तो सबको पता है एक वृत्ताकार यानी कि गोले के आकार का होता है। इनमें से कौन सा आयताकार है, तो ग नंबर हो जाएगा, जिसकी लंबाई ज़्यादा और चौड़ाई कम होती है उसे आयत कहते हैं। इनमें से कौन सा जो आकार होता है त्रिभुजाकार है, तो तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति त्रिभुजाकार। छोटे छोटे क्वेश्चन है बेसिक से। रेखा किसे कहते हैं, तो दो बिंदुओं के बीच की दूरी को रेखा कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन एक अधिक कोण है, तो नब्बे अंश से बड़ा लेकिन एक सौ अस्सी अंश से कम के कोण को अधिक कोण कहा जाता है। समबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं, इसके तीनों भुजाओं के जो अंतः कोण होते हैं बराबर होते हैं, सही है, तो ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट हो जाएगा। एक सौ अस्सी अंश के कोण को क्या कहते हैं, तो सरल कोण या ऋजु कोण कहते हैं।
वर्ग किसे कहते हैं? जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। एक डेसीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? तो 10 सेंटीमीटर होते हैं। एक मीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं? तो 10 डेसीमीटर होते हैं। ये सब पैमाने के बारे में आपको पता होना चाहिए। लास्ट क्वेश्चन है कि कौन से पेंसिल से बनाई गई जो रेखाएं होती हैं वो हल्की होती हैं, तो मैंने बताया था टू एच पेंसिल से जो बनाई गई रेखा होती है वो हल्की होती है, तो ऑप्शन नंबर ग करेक्ट हो जाएगा। तो अगर आप रंगों के बारे में उतना नहीं जानते हैं, रंगों के क्वेश्चन को नहीं करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप मैथ के क्वेश्चन भी कर सकते हैं। फिर आता है खंड ख, जो कि 30 नंबर का क्वेश्चन है, और इसमें या तो प्राकृतिक दृश्य चित्रण वाला भाग कीजिए या आलेखन कला या प्राविधिक कला, किसी एक का ही चित्रण करना है। अगर आप प्राकृतिक दृश्य चित्रण करते हैं तो आपको फिगर बनाना होगा, जिसमें दिया है कि दिए गए ड्राइंग शीट पर बाईस गुणे अठारह सेंटीमीटर के आयत में ग्रामीण सूर्योदय का दृश्य चित्रण कीजिए। खेत की ओर जाते हुए किसान का चित्र तथा आकाश में कुछ पक्षी, गांव की झोपड़ियां तथा कुएं के पास घास चरती एक गाय का चित्र बनाइए। चित्रांकन में वाटर कलर या पेस्टल रंगों का प्रयोग करें। चित्रांकन करते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान देना है, ठीक है। तो पहला है सही संरचना एवं परिप्रेक्ष्य, ये अगर आपका सही होता है तो 10 अंक इसके दिए जाएंगे, संयोजन का 5 अंक होगा। सुसंगत रंगों का चयन एवं प्रयोग, इस पर 10 अंक दिए जाएंगे और आकर्षण एवं सामान्य प्रभाव पर 5 अंक दिया जाएगा। ऐसे अगर इसको नहीं करना चाहते हैं तो आलेखन कला का कर सकते हैं, इसमें भी आपको फिगर बनाना ही होगा। और अथवा में प्राविधिक कला कर सकते हैं, जिसमें आपको मैथ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। जैसे यहाँ पर दिया है क नंबर क्वेश्चन कि दो असमान वृत्त क और ख की अनुस्पर्शी उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाएं खींचिए। एक त्रिभुज जिसकी भुजाएं क्रमशः 4 सेंटीमीटर, 3.5 सेंटीमीटर तथा 3 सेंटीमीटर है के अंतर्गत एक वृत्त की रचना कीजिए जो त्रिभुज की तीनों भुजाओं को स्पर्श करे। फिर आता है खंड ग, जो कि है स्मृति चित्रण, और इस प्रश्न के दो भाग हैं, क तथा ख, दोनों ही भागों के चित्र बनाना अनिवार्य है। मतलब खंड ग में आपको चित्र बनाना ही पड़ेगा। जैसे क नंबर है कि निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्रण पेंसिल के माध्यम से बनाइए। चित्र की जो माप है वो 15 सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। जैसे पत्तियों सहित आम बना सकते हैं, ठीक है, और पत्तियों सहित अनार बना सकते हैं, पत्तियों सहित मूली, लौकी, किसी एक का ही आपको बनाना है। रेखा सौष्ठव पर आपको 4 अंक दिए जाएंगे, आकृति के अनुरूपता पर 6 अंक दिया जाएगा। तो क नंबर का कोई एक करना है और ख नंबर का कोई एक करना है। इसमें या तो सुराही बना दीजिए या तो खुला छाता, कप और प्लेट, जग। इसमें भी रेखा सौष्ठव पर 4 अंक और आकृति की अनुरूपता पर 6 अंक दिए जाएंगे, ठीक है। अथवा में भारतीय चित्रकला दिया है तो इसको मत कीजिएगा, आप लोग इसे ही कीजिएगा। कौन सा है? स्मृति चित्रण। केवल फिगर बनाना है, कर देंगे। अगर भारतीय चित्रकला करना चाहते हैं तो इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। जैसे दिया अजंता की गुफाओं के विषय में संक्षेप में लिखिए, भारतीय चित्रकला की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन संक्षेप में कीजिए, तो आपको कुछ ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा। उतना ज़्यादा हमारे पास समय है नहीं, 1 से 2 दिन का समय है। एक दो आसान फिगर कोई बना देंगे तो आपको नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। तो यही है चित्रकला का पेपर। और चित्रकला एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपके परसेंटेज को इंक्रीज करता है, इसमें नंबर पाना बहुत ही आसान होता है। तो वही 20 मैथ के क्वेश्चन थे जो कि बहुत बेसिक्स हैं। फिर उसमें फिर आता है बीस तीस नंबर का क्वेश्चन।
या तो फिगर बनाइए या मैथ के क्वेश्चन का जवाब दीजिए। और खंड जो ग है इसमें आपको फिगर बनाना ही पड़ेगा और बहुत ज़्यादा कठिन फिगर नहीं है। पत्तियों सहित आम, अनार, मूली, ये सब आप पिछले क्लास में बनाते हुए ही आए हैं, सात में आठ में यही सब तो बनाना था, तो आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।